दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको आपके फोन की स्क्रिन रेकोड करने के लिए बेस्ट स्क्रिन रेकोडर अप्लिकेशन के बारे में बताने वाला हूँ अलाग कि कुछ phone inbuilt screen recorder app के साथ आते हैं लेकिन अगर आपके phone में ऐसा कोई screen recorder app नहीं है या फिर आप उस application से record नहीं करना चाते हैं तो don't worry आज की इस वीडियो में top 3 screen recorder app के बारे में बताने वाला हूँ जिनका इस्तमाल करके आप उस phone की screen अच्छे से record कर पाएंगे तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को भीना time best किये तो दोस्तो इस list में तीसे नमबर पर जिस application को रखा है वो है clip screen recorder इसको download करने के लिए play store पर जाता हूँ और search कर लेता हूँ clip screen recorder तो आप देख सकते हैं इसको 50 लाख से अधिक लोगों ने download कर रखा है 4.3 की rating के साथ बहुत सारे लोगों ने feedback भी दे रखा है यह वाला application उन लोगों के लिए suggest किया है जो लोग कोई भी gameplay record करते हैं तो इस app के feature की बात करूँ तो आप लोग sound के साथ 60 fps में screen record कर सकते हैं बिना किसी lag के और तो और आप free fire या VGMI में अपने teammate के साथ जो बातचित होती है उस और आप अपनी कोई भी record clip को storage में save करने की सुईदा भी देता है इसके अगले feature की बात करूँ तो आप अपने game के पूरे season को record कर सकते हो इसके खास feature की बात करूँ तो इस वाले application में 60 second का replay mode देखने को मिल जाता है जिसका उप्योग कर के आप 60 second की कोई भी clip को replay भी देख सक सकते हो तो यह वाला application भी बहुत अच्छा है इसको आप try कर सकते हैं तो दोस्तों इस लिस्ट में दूसरे नमबर पर जिस application को रखा है वो है X recorder तो मैं play store पर जाता हूं और search कर लेता हूं X recorder तो आप देख सकते हो screen recorder X recorder आपको दिखाई दे रहा है play store पर इसके rating की बात करो त 4.7 से अर्धिक rating के साथ 10 करोड़ लोगों ने इसको डवलोड कर रखा है तो यह वाला app भी बहुत ही कमाल का है और इसके feature की बात करो तो इसमें भी आप clear आवाज के साथ internal वा माइक के साथ में record कर पाएंगे और इसके interface की बात करो तो बहुत ही सरड़ है आप one tap मे screen short भी ल कर सकते हो इसके साथ अगर आपको अपने face को दिखा कर screen को record करना चाते हो यानि कि facecam video बनाना चाते हो तो भी इस वाले application में कर सकते हो तो फाइनली दोस्तों पहले नंबर पर जिस application को रखा है वो है एजेड screen recorder दोस्तों जब से चाइनीज ये बैन हुए है तब से इस वाले application की downloading बढ़ गई है ये ये मेरा भी फैबराइट है इस वाले application को में personally use भी करता हूँ इसको भी आप play store पर जाकर frame में download कर सकते हो इसके downloading की बात करू तो play store पर 5 करोड से अधिक लोगों ने इसको download कर रखा है और 4.3 की rating मिली हुए इसके feature की बात करूँ तो just one tape में record कर पाएंगे अपनी screen को कहने का मतलब यह है कि ये simple interface इससे भी आप कोई भी game की recording face game या बिना face game के साथ record कर सकते हो और इसके अगले feature की बात करूँ तो इसमें record quality की बात करूँ तो 10201080 resolution के साथ 60fps में clear sound के सा कर सकते हो और इसके अगले feature की बात करूँ तो इसमें भी आप live stream को record कर सकते हो तो दोस्तों इन तीनों के अलावा आप कौन सा यूज करते हो अगर नहीं करते हो तो कौन सा वला अच्छा लगा comment करके बताना और वीडियो पसंद आए तो इसको like अपने दोस्तों में share करना तब तक लिए जय ही जय बारत